प्यारे बच्चों और दोस्तों, देखिए एक बार फिर से आप लोगों के सामने Reasoning की बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार वीडियो लेकर के आया। ये part79 है, इससे पहले part78 बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे या फिर चैनल पेज पे जाएंगे तो वहाँ पर सारी वीडियो देखने को मिलेंगी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार और रिपीटेड क्वेश्चन। दोस्तों आपका जो अगर मान लीजिए SSC, Railway, CTET, UP police constable, BEd, RPF और भी बहुत सारे जो गवर्नमेंट जॉब एंट्रेंस के एग्जाम, अगर उनकी तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और जो आपको चैनल पेज पे भी वीडियो मिलेगी उनमें भी इन्हीं में पूछे हुए क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन, सारे के सारे ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो इन्हीं एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं और उसी टाइप के ही एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। ऐसा नहीं कि कोई अलग थलग क्वेश्चन पूछ देगा, नहीं। भले आपका मान लीजिए कि ये क्वेश्चन है, मान लीजिए कि एसएससी के एग्जाम में पूछा हुआ, ये नहीं पूछेगा तब भी इसी पैटर्न पे ही आपका क्वेश्चन आएगा, ठीक, इतना कंफर्म रहता है, ठीक है। ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है, नहीं पूछेगा, लेकिन इसी पैटर्न पे ही क्वेश्चन आएगा। तो अगर आपको तरीका मालूम है इन सबको सॉल्व करने का, कैसे ट्रिकली का सॉल्व किया जाता है, इसका बेसिक कंसेप्ट क्या होता है, तो आप सेकेंडों में उड़ा देंगे। और वैसे भी एग्जाम में जानते हैं कि कम से कम समय में हमें सॉल्व करना रहता है। अच्छा, ये तो बात हो गई। और एक बात बता दूं कि इस वीडियो में आपको देखिए ऐसा नहीं कि ये सिर्फ numberanalogy का क्वेश्चन या मिसिंग संख्या, मिसिंग अल्फ़ाबेट का क्वेश्चन मिलेगा, नहीं, इसमें आपको सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन मिलेगा, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन मिलेगा, एज प्रॉब्लम का क्वेश्चन मिलेगा, डाइस का क्वेश्चन, घड़ी का क्वेश्चन, फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन, यानी कि ये नम आपका जो है गणितीय संक्रिया का क्वेश्चन, codingdecoding का क्वेश्चन, यानी हर चैप्टर से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, स्किप मत कीजिएगा वरना समझ उमझ में नहीं आएगा। पहले क्वेश्चन से देखते हैं क्या कह रहा है। codingdecoding का क्वेश्चन है, कह रहा है दोस्तों जेड एक्स वी टी का संबंध जैसे यहाँ पे मिसिंग संख्या से है, यानी मिसिंग अल्फ़ाबेट से है, वैसे एम के आई जी का संबंध यहाँ पे एन पी आर टी से है। या इसको यूँ समझिए, चूँकि पहले ही मिसिंग संख्या गायब कर दिया, ज़्यादातर तो यहाँ पे गायब रहती है लेकिन यहाँ पे गायब कर दिया तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कंफ्यूज मत करिएगा कि पहले मिसिंग संख्या या मिसिंग अल्फ़ाबेट गायब कर दिया क्या करेंगे। तो हम ऐसे समझेंगे कि एम के आई जी से जैसे एन पी आर टी बना हुआ है, जिस लॉजिक से बना हुआ है, जिस कंसेप्ट से बना हुआ है, वही कंसेप्ट वही लॉजिक अगर हमें पता चल जाएगी तो जेड एक्स वी टी से यहाँ पे संख्या को हम या अल्फ़ाबेट को हम निकाल लेंगे। बात हो गई। तो चलिए एम के आई जी को उठाते हैं, इसका तरीका क्या है वो समझते हैं। एम के आई जी को हमने उठाया और उसके बदले क्या बना हुआ एन पी आर टी, तो उसको भी हम नीचे एन पी आर टी यूँ लिख लेंगे। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर नंबर का खेल, नंबर का खेल का मतलब 1 से लेकर के 26 तक आपको ये तो एकदम कंपलसरी याद होना चाहिए। क्या? क्योंकि इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन तक आपके फंस जाएंगे एग्जाम में, और आप उंगली पे गिनेंगे और फिर यार आप पल्ली करके ए टू जेड काउंट करेंगे तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगी। हो तो जाएगा लेकिन टाइम इतनी लग जाएगी तो और क्वेश्चन आपके छूट जाएंगे। लेकिन ये जो तरीका याद रहेगा तो आप सेकंडों में धड़ धड़ रखेंगे और आपका हो जाएगा। और साथ ही साथ इसका अपोजिट, जैसे ए का जेड होता है, बी का वाई होता है, उल्टे क्रम वाले भी आपको याद कर लें। दो चीज़ें याद करनी है। और उसका तरीका क्या होता है, 20-25 क्वेश्चन इससे रिलेटेड अगर आप कर लेते हैं तो आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, रटेंगे एग्जाम में भूल जाएगा। इनको 20-25 क्वेश्चन कर लीजिए, हो जाएगा काम आपका। चलिए अब नंबरिंग करते हैं। जैसे एम की नंबरिंग करेंगे 13 हो जाएगा, के की 11, आई की 9 और जी की 7। अब यहाँ पर कुछ आप लोग नोट कर रहे हैं, नोट कीजिएगा। चलिए इनकी भी कर लेते हैं। एन 14 होता है, पी 16 होता है, आर 18 होता है, टी 20 होता है। क्लियर।
अब इस वाले में अगर आप देखें तो तेरह से ग्यारह हुआ, माइनस दो हुआ, ठीक, ग्यारह से नौ हुआ, माइनस दो हुआ, नौ से सात हुआ, माइनस दो, यानी माइनस दो के क्रम में ये आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। अच्छा दूसरा नीचे वाला उनका देखेंगे तो चौदह से सोलह हुआ, यहाँ पे प्लस दो हो रहा है, सोलह से अट्ठारह हुआ, प्लस दो हुआ, अट्ठारह से बीस हुआ, प्लस दो हुआ। तो यानी कि ऊपर वाली जो अल्फ़ाबेट है वो माइनस के दो के क्रम में आगे बढ़ रहे हैं और नीचे वाले प्लस दो के क्रम में आगे बढ़ रहे हैं। चलिए ठीक है, अब उठाते हैं जेड एक्स वी टी। तो हमने क्या यहाँ से जा, यहाँ से क्या सीखा, क्या सीखा? पहले तो नंबरिंग कीजिए कि छब्बीस है, चौबीस है और आपका वी बाईस है और टी बीस है, ठीक। हमने ये सीखा कि दोस्तों जो उसके मतलब फेवर में बना हुआ है इससे, तो वो आपका प्लस दो के क्रम में आगे बढ़ रहा है और जो खुद है वो माइनस दो के क्रम में। जैसे मान लीजिए कि ये खुद जो है पहले उसको देखिए, छब्बीस से चौबीस माइनस दो, चौबीस से बाईस माइनस दो, बाईस से बीस माइनस दो, यानी माइनस दो के क्रम में। तो अब जो बनेगा इससे, इसके बदले यहाँ पर जब मिसिंग हमें अल्फ़ाबेट निकाला वो प्लस दो के क्रम में आगे बढ़ेगा। लेकिन, लेकिन एक चीज़ और नोट कीजिए ये कि अब स्टार्ट कहाँ से करेंगे। जेड मान लीजिए था स्टार्ट कर, जैसे यहाँ पर एम था, ठीक है, उसके बाद ही वाला जो अल्फ़ाबेट है एन, उससे स्टार्ट किया गया। ऐसे ही जेड है यहाँ पर, तो उसके बाद वाला क्या आएगा आपका, जेड के बाद तो कोई आता नहीं अल्फ़ाबेट, तो पुनः आप ए पर चले आएंगे तो ए से स्टार्ट होगा, जेड के बाद ए से स्टार्ट होगा। अब यहाँ पर ए वन होता है, अब दो दो प्लस करके लिखेंगे, ए वन प्लस दो तीन प्लस दो पाँच प्लस दो सात, तीसरे नंबर पर सी, पाँचवें नंबर पर ई और दोस्तों क्या है सातवें नंबर पर जी। अब ये ए सी ई जी देखिए जो ऑप्शन है वही आपका राइट आंसर हो जाएगा, B is the right answer. समझ में आ गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा कि शब्द एग्जामिनेशन में कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला के समान स्थान पर रहता है। इसका मतलब पहले क्वेश्चन का समझ में आया कि नहीं ये मुझको बताइए। कह रहा कि एग्जामिनेशन जो है कौन सा इसमें अल्फ़ाबेट है जो अंग्रेजी वर्णमाला में जिस पोजीशन पर है उसी पोजीशन पर यहाँ पर भी है, उसी पोजीशन पर यहाँ पर भी है। तो देखिए अंग्रेजी वर्णमाला अगर आप देखें जैसे A B C dot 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 X Y Z है, ठीक है, तो इसमें जिस क्रम पर जैसे ए पहली पोजीशन पर है तो यहाँ पर भी पहली पोजीशन पर होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे इस एग्जामिनेशन से चेक करेंगे, जैसे ई यहाँ पहली पोजीशन पे है लेकिन अल्फ़ाबेट में पांचवी पोजीशन पे होता तो ये गलत हो गया, एक्स चौबीस पोजीशन पर होता है यहाँ पे दूसरी पोजीशन पे गलत हो गया, ए अल्फ़ाबेट में पहली पोजीशन पे होता है यहाँ तीसरी पोजीशन पे गलत हो गया, एम तेरहवीं पोजीशन पे होता है यहाँ पर दोस्तों चौथी पोजीशन पे गलत हो गया, आई नौवीं पोजीशन पे होता है यहाँ पांचवी पोजीशन पे गलत हो गया, एन होता है चौदहवीं पोजीशन पे यहाँ पर चौथी पोजीशन पे छठी पोजीशन पे गलत हो गया, ए होता है पहली पोजीशन पे यहाँ सातवीं पे गलत, टी होता है बीसवीं पे यहाँ आठवीं पे गलत, आई होता है नौवीं पोजीशन पे यहाँ पर भी नौवीं पोजीशन पे है, एक हमें मिला है। यानी कि जो क्रम अल्फ़ाबेट में ए टू जेड में आई का है यहाँ पर भी वही है, यानी नौवीं पोजीशन पर यहाँ पर भी है और इसमें भी आपका नौवीं पोजीशन पे आई मिलता है, एक तो हमारा मिल गया आई, ठीक।
उसके बाद ओ देखिए, ओ आपका होता है पंद्रहवीं पोजीशन पे, यहाँ पर दसवें पोजीशन पे, ये भी गलत। एन चौदह पे होता है, यहाँ पर दोस्तों ग्यारहवें पे, ये भी गलत। सिर्फ आई मिला, उसके अलावा कुछ नहीं मिला है, तो option D is the right answer. समझ में आ गया, क्लियर है। पहले क्वेश्चन को समझिए, कह क्या रहा है, कुछ दम थोड़ा नहीं रहता क्वेश्चन में। बस हाँ देखिए, कितना भी इजी क्वेश्चन है, एक चीज़ मैं बता दूं, कितना भी इजी क्वेश्चन अगर आपको नहीं आता तो आपके लिए सबसे मुश्किल है, और कितना भी मुश्किल क्वेश्चन अगर आप, आपको आता है तो वो आपके लिए ईजी है। तो इसीलिए ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, कितना भी मुश्किल रहेगा क्वेश्चन वो आपको ईजी लगने लगेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा ऐसा विकल्प है जो दिए गए शब्दों के अक्षरों से बनाया जा सकता है, यानी मेजरमेंट से बनाया जा सकता है। इसमें जो अल्फ़ाबेट का यूज़ किया गया M E A S U R, तो इसका तरीका ये होता है दोस्तों कि हम ऑप्शन से चेक कर लेंगे। जैसे पहला है मास्टर, मास्टर में एम है तो देखेंगे मेजरमेंट में भी एम है, मास्टर में ए है तो मेजरमेंट में भी ए है, एस है मास्टर में तो इस मेजरमेंट में भी एस है, टी है मास्टर में तो इसमें भी टी है, ई है मास्टर में तो इसमें भी ए है, आर मास्टर में तो इसमें भी आर है। तो क्या दिएगा आपसे, तो पहला ही हमारा मिल गया, पहला ही मिल गया हमारा मास्टर बनाया जा सकता है। चलिए देख लेते हैं, एग्जाम में मत देखिएगा, एग्जाम में मिल गया आपको टिक लगा के आगे बढ़ जाना। यहाँ पर एक और चेक कर लेते हैं कि कैसे पता चलेगा कि नहीं मतलब बन सकता है। जैसे मान लीजिए एम है, ठीक है, मेजरमेंट में है, ए भी है, ठीक है, ए भी है, एन है, एन भी है, चलिए टी है, टी भी है। अब मेजरमेंट में एल नहीं है लेकिन यहाँ पर एल दे दिया है, तो इसीलिए इस तरीके से हम चेक करेंगे कि कौन सा बनाया जा सकता है, कौन सा नहीं बनाया सकता। अब देखिए मेजरमेंट में एल नहीं है लेकिन यहाँ पर जो है एल दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब चूंकि वो कह रहा था बनाया जा सकता है, इसमें कह रहा है कि नहीं बनाया जा सकता। देखिए कह रहा है नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सा विकल्प है जो दिए गए शब्दों के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता, यानी कि जिसमें जो इसमें अक्षर हैं, इसमें जो अल्फ़ाबेट हैं, उनका यूज़ करके इन ऑप्शन में कौन सा हमें ढूंढना है जो नहीं बनाया जा सकता। चलिए डिक्शनरी को पहले देखते हैं। डी है तो यहाँ पर भी डी है, आई है तो यहाँ पर भी आई है, चलिए ठीक है, सी है तो यहाँ पर भी सी है, टी है तो यहाँ पर भी टी है, आई है तो यहाँ पर भी आई है, ओ है तो यहाँ पर भी ओ है, एन है तो यहाँ पर भी एन है, ए है तो यहाँ पर दोस्तों ए नहीं दिख रहा है, ए नहीं दिख रहा है तो पहला भी इसी में भी पहला ही मिल गया, इसमें भी पहला ही मिल गया, हमें दूसरे के जानने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ये नहीं बनाया जा सकता क्योंकि ऊपर वाले शब्द में दोस्तों ए नहीं है और डिक्शनरी में ए दे दिया है। समझ में आया। चलिए आगे का भी एक चेक कर लेते हैं। जैसे डी है, ठीक है, डी उसमें भी है, आई है, ठीक है, आर है, ठीक है, ई है, ठीक है, सी है, ठीक है, टी है, सही है, ओ सही है, आर सही है, वाई सही है, यानी डायरेक्टरी बनाया जा सकता है। तो हमें तो वो ढूंढना था जो नहीं बनाया जा सकता, जो कि पहला मिल चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों हम ऑप्शन से इस टाइप के क्वेश्चन को चेक करते हैं। एक चीज़ मैं बता देता हूँ इसमें जो कि कन्फ्यूजन आपके लिए खड़ी कर देगा। देखिए अगर आपका जो वर्ड दिया हुआ, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि इस तरीके का वर्ड है आर आर डब्ल्यू टी वाई, अब इससे हमें कुछ बनाना है, मतलब कौन सा बन सकता है कौन नहीं, उसके लिए जैसे मान लीजिए कि बनने वाला ढूंढ लेते हैं कि इन अक्षरों से बनाया जा सकता है। तो मान लीजिए कि R T R T Y है तो ये बनाया जा सकता है, ठीक।
अगर दोस्तों आर आर टी वाई है तो ये भी बनाया जा सकता है क्योंकि डबल आर है, ठीक। अगर हम इसमें आर आर टी वाई तीन आर लिख देंगे तो नहीं बनाया जा सकता। आप सोचेंगे आर तो ही न है, आर तो ही नहीं, जितने अल्फ़ाबेट इसमें रहेंगे, जैसे एक है तो एक होना चाहिए, दो है तो इसमें भी दो होना चाहिए। इसमें अगर एक है, जैसे मान लीजिए रैट है, रैट से हम क्या बना सकते हैं, आप कहेंगे कि एट बना सकते हैं, ठीक, एटी बना सकते हैं, या दोस्तों टी ए आर बना सकते हैं, टार बना सकते हैं। अगर आर आर ए टी क्या बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं, यहाँ पर दो आर हो गया। आप सोचेंगे आर ही तो पहले रिपीट हो गया तो क्या, नहीं, इसमें जितने रहेंगे, दो हैं तो दो का ही यूज़ होना चाहिए। जैसे इसमें डबल आई था, डबल आई था तो डबल आई का ही यूज़ होना चाहिए, तीन आई का यूज़ नहीं होना चाहिए, वरना वो नहीं बनाया जा सकता। तो इन सारी चीज़ों को यही मेन चीज़ थी जिसमें कंफ्यूज करते हैं बच्चे। डबल आर है तो दोस्तों डबल आर ही रहेगा, ट्रिपल आर नहीं होना चाहिए। डबल ए है तो डबल ए तक ही सीमित है। हाँ एक कम हो सकता है, जैसे यहाँ पर डबल आर है तो आप जो बनने वाला है उसमें एक आर रहेगा तो चलेगा, डबल आर दो आर रहेगा तो भी चलेगा, लेकिन तीन आर कम रहेगा चलेगा, एक्स्ट्रा हो जाएगा तो नहीं चलेगा। नेक्स्ट कह रहे सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अब इसको व्यवस्थित कर लीजिए, बहुत ईजी क्वेश्चन है। क्या रहा वर्षा, वाष्पीकरण, जल संघनन, बादल। तो दोस्तों पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्या चीज़ दी हुई है, तब तो करेंगे। और वैसे भी जानते हैं हर चीज़ एक सिस्टम से चलता है, ये तो हर वीडियो में बताता हूँ इस टाइप के क्वेश्चन में। जैसे पौधा अगर है तो क्या करते हैं, पहले बीज डालते हैं, ठीक, बीज से क्या बनता है दोस्तों, पौधा निकलता है, ठीक। पौधा के बाद क्या होता है, पेड़ होता है, पेड़ में फूल लगता है, उसके बाद फल लगता है। इस तरीके से क्रम में बढ़ता है, फल निकलता है, तोड़ करके बाज़ार में जाता है, बिकता है, आपके पास आता है, वो आप खाते हैं। एक क्रम चला कि नहीं चला, उसी क्रम को ही समझाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ मैं, उसी क्रम में ही इस टाइप के क्वेश्चन को लिखा जाता है। तो पहले समझिए, वर्षा, वाष्पीकरण, जल संघनन, बादल। तो आपने जल का वो साइक्लिक प्रोसेस पढ़ा होगा, जल का आप बायोलॉजी में पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि ये कैसे काम करता है, क्योंकि वही दिख रहा है मुझको। जल से, जल से वर्षा तक की बात हो रही है तो वही है। तो इसमें क्या होता है, देखिए जल जो होता है, सी जल जो होता है उससे क्या होता है कि उसका वाष्पीकरण होता है, यानी वाष्प के रूप में वो क्या होता है, बादल का रूप ग्रहण कर लेता है। यानी पहले वाष्पीकरण बनता है, जल क्या होता है, जल का वाष्पीकरण होता है, फिर वो क्या होता है, ई बादल बन जाता है, क्लाउड ई बादल बन जाता है। बादल बनने के बाद उसका संघनन होता है, क्या होता है, संघनन, और उसके बाद संघनन के बाद वर्षा होती है। तो ये होता है साइक्लिक प्रोसेस, वही दिया हुआ था। तो इसका सही क्रम हो गया C B E D E A, C B E D E A, option C देखिए इज़ द राइट आंसर. चलिए अगला देखते हैं। यहाँ कह रहा है विषम जोड़े को चुनिए, तो चेक कर लेते हैं कैसे। बृहस्पति कह रहा है कि ग्रह है, बिल्कुल सही है। संगीतकार कह रहा है कि कलाकार है, बिल्कुल सही है। व्यापारी कह रहा है कि व्यापार है, ये तो बिल्कुल गलत है। मक्का कह रहा है अनाज है, बिल्कुल सही है। मक्का अनाज है, संगीतकार कलाकार है, बृहस्पति ग्रह है, लेकिन व्यापारी व्यापार थोड़ा ना है। ये कहता कि व्यापारी मनुष्य है तो समझ में आता, व्यापारी आदमी है तो समझ में आता, व्यापारी औरत है तो समझ में आता, यानी स्त्री कहता, पुरुष कहता, कुछ कहता समझ में आता, लेकिन व्यापारी व्यापार ये तो कुछ लॉजिक बैठ ही नहीं रही है। तो वैसे ही ये विषम हो गया, तो इसी को चुनना था, इसी पे टिक लगाएंगे। Option C is the right answer. Next इसको कीजिए, देखिए कमेंट कीजिए। कह रहा है कि कैंची का संबंध जैसे कपड़े से वैसे दराती का संबंध किससे होगा। अब कैंची कपड़ा काटने के काम होता है तो दराती बताइए क्या काटने के काम होता है। जो गांव के बच्चे होंगे तो वो तो जानते होंगे, जो किसान टाइप होंगे उनको पता होगा, जो खेती कर रहे होंगे कि दराती क्या होती है, वहीं पे यूज़ होती है ये। मैंने बहुत सारी हिंट दे दी तो बताइए। तो आप कहेंगे किसान दिया हुआ है, नहीं किसान को काटने के थोड़ा ना काम होती है। पेड़, पेड़ काटने के काम नहीं आती, पेड़ काटने के काम आरी आती है, आपको पता है, ये भी गलत। घास, घास काटने के काम आती है, बिल्कुल सही बात है, घास काटने के काम आती है। दराती इस टाइप का दिया रहता है, इसमें ये नोक पे ऐसे रहता है तिरछा टाइप, और यहाँ पर बेट ऐसे लगा होता है, इस तरीके से दराती होती है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर देखिए numberanalogy कह रहा है कि पचहत्तर का संबंध जैसे आठ से पचासी का संबंध किससे होगा। पचहत्तर से आठ आप कैसे बना सकते हैं, पचहत्तर से आठ कमेंट कीजिए तो देखिए पचहत्तर से आठ कैसे बना सकते हैं। अगर मैं इन दोनों को घटा दूं पचहत्तर के अंकों को सात में से पाँच को, तो आप कहेंगे दो आएगा। अब दो से आठ कैसे बना सकते हैं, मैं कहूँ कि दो में का क्यूब कर दीजिए, आठ बन जाएगा ऑटोमेटिकली। ऐसे ही पचासी को उठा करके इनके अंकों को भी हम क्या करेंगे, घटा लेंगे, तो आप कहेंगे तीन आएगा। जैसे दो का क्यूब किए तीन का भी क्यूब कर दीजिए, आ जाएगा सत्ताईस। Option two is the right. Next series का क्वेश्चन कह रहा है कि तीन है, सात है, पंद्रह, इकतीस, तिरसठ, एक सौ सत्ताईस, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। तो जब भी सीरीज़ का क्वेश्चन रहे तो हम करेंगे क्या वो जानिए। इसमें हम जो है दोस्तों इसके लॉजिक को, कंसेप्ट को समझेंगे कि इस किस पैटर्न में ये आगे बढ़ रहे हैं, किस पैटर्न में घट रहे हैं, बढ़ रहे हैं, किस तरीके से बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं तो किस तरीके से घट रहे हैं, यही चीज़ हमें पता करनी रहती है। बस ये पैटर्न हम समझ लेंगे तो निकल जाएगा। तो इसका तरीका ये है कि हम ऐसे पहले देखेंगे, जैसे तीन से सात हुआ तो आप कहेंगे कि प्लस चार हुआ, फिर सात से पंद्रह हुआ तो आप कहेंगे कि प्लस आठ हुआ, फिर पंद्रह से इकतीस हुआ तो आप कहेंगे कि प्लस सोलह हुआ, फिर इकतीस से तिरसठ हुआ तो आप कहेंगे कि प्लस बत्तीस हुआ, फिर जो है तिरसठ से एक सौ सत्ताईस हुआ तो आप कहेंगे कि चौंसठ हुआ प्लस। उसके बाद क्या होगा, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, ये बन क्या रहा है, बन क्या रहा है, जैसे ये दो का स्क्वायर है चार, आठ दो का क्यूब है, सोलह दो पे चार पावर है, बत्तीस दो पे दोस्तों पाँच पावर है, चौंसठ दो पे दोस्तों छः पावर है, यानी नेक्स्ट स्टेप दो पर सात पावर प्लस होना चाहिए, यानी कि एक सौ अट्ठाईस प्लस होना चाहिए, तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए एक सौ सत्ताईस में एक सौ अट्ठाईस प्लस करिए तो आठ सात पंद्रह हो जाएगा, दो दो चार एक पाँच हो जाएगा, दो सौ पचपन आ जाएगा यहाँ पर। Option A is the right answer. मज़ा आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर चार चार अल्फ़ाबेट दोस्तों गायब है, कितना, चार चार है, कैसे निकालेंगे। देखिए यहाँ पर अल्फ़ाबेट हमें निकालना है, तो इसका ये तरीका होता है कि पहला पहला सबका लेंगे, फिर दूसरा दूसरा सबका लेंगे, तीसरा तीसरा सबका लेंगे। तो आप तो एग्जाम में यहीं पे चेक कर लेंगे। जैसे यहाँ पर ई से जी बना, देखेंगे कैसे ई से जी बना हुआ है, तो मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, चूँकि जगह कम है वहाँ पे फुआड़ हो जाएगा। तो यहाँ पर ई जी हुआ, आई हुआ, मिसिंग हुआ और दोस्तों क्या हुआ, एम हुआ, ठीक। और दूसरा अगर हम देखें जैसे एल है, एल है, एल है, एल है, तो उसको हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑप्शन में भी देखेंगे कि दूसरा सबका एल है, एल है, एल है, एल है, तो जो आपका मिल गया तो उसमें आप टाइम मत बर्बाद कीजिए, उसको छोड़िए। पहले पहले को चेक कर लेते हैं। पहले में ई क्या है, पाँचवें पे है, इसमें भी नंबर वाला ही काम करेंगे, जी सातवें पे, आई नौवें पे। तो आप देखिए किस पैटर्न में आगे बढ़ रहे हैं, एम तेरह पे, पाँच दो सात, सात दो नौ, नौ दो ग्यारह यहाँ पे होगा, ग्यारहवें पे के होता है, यानी कि हमें मिल गया के और दूसरा भी मिल चुका है एल। अब हम तीसरा देखेंगे तो एफ से एच बना, एच से जे, एफ से एच, एच से जे मिसिंग और उसके बाद एन है, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ कर लीजिए, एफ छः पे, एच आठ पे, जे दस पे। देखिए यहाँ पर भी छः दो आठ दो दस, दो दो के क्रम में आगे बढ़ रहा है, तो नेक्स्ट बारह होगा, बारहवें पे होता है एल, यानी कि के डबल एल। अब के डबल एल देखिए सिर्फ बी में दिख रहा है, तो आ, हमें आ, देखिए जहाँ पर आपको ऑप्शन भी देखते रहिएगा एग्जाम में, उससे क्या फ़ायदा होगा आपको, आपकी टाइम बचेगी। अब आपको चौथे में टाइम बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी चौथे में भी देखेंगे तो सब में ए ए है, तो वो तो वैसे ही टाइम नहीं बर्बाद करने की ज़रूरत है। यानी दो ठो तो वैसे ही इसमें चार ठो दे करके पहले डराया है, चार दे करके डराया है कि आप छोड़ करके भागें इसको क्वेश्चन को, लेकिन जो बच्चे करने पर रहे होंगे कि नहीं मैं कर के रहूँगा, जो इसमें हाथ डाले होंगे तो वो कहेंगे कि यार ये क्या है, ये तो पहला एल है और जो दूसरा और चौथा तो ऑटोमेटिकली दिया हुआ है, वो तो हमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, पर दो ही में मेहनत करने की ज़रूरत थी जो कि मैंने किया। तो के एल एल ए आपका हो जाएगा आंसर, हो गया काम खत्म, option B is the right. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो इस तरीके से टाइम एग्जाम में बचाई जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही आप सोचेंगे क्या बचेगा, पाँच सेकंड दस सेकंड बचेगा, पाँच दस सेकेंड अगर आप एक एक क्वेश्चन में, अगर मान लीजिए दस क्वेश्चन में बचाए तो जोड़ लीजिए कितना आप, आपका बच चुका है। क्लियर। चलिए अब यहाँ पर मिसिंग संख्या निकालनी है, इसका दो तरीके से निकालेंगे, दो तरीके से निकालेंगे। पहला तरीका ये है कि अगर हम इस तरीके से देखें, यानी रो वाले हिस्से से कौन सी लॉजिक लगी हुई है, जैसे मान लीजिए अड़तालीस से देखें छियानवे कैसे बना है, छियानवे से कहेंगे एक सौ बानवे, सेम लॉजिक लगाएंगे, छः से बारह, बारह से ये बना देंगे। तो छियानवे से अड़तालीस देखेंगे तो छियानवे गुणे अड़तालीस होता है, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पैटर्न देखें तो अड़तालीस का अड़तालीस में तीन का गुणा करेंगे तो एक सौ बानवे आ जाएगा, अड़तालीस गुणे तीन एक सौ बानवे। ऐसे ही यहाँ पर भी कर देंगे, अगर छः दूना बारह, छः त्रिक अट्ठारह, तो यहाँ पे अट्ठारह आ जाएगा। क्या आ जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा। चलिए ऑप्शन में अट्ठारह दिया भी है, मैं भी कंफ्यूज हूँ, आप भी अभी कंफ्यूज होने वाले हैं, क्यों? चलिए एक तरह से हमने ढूंढा अट्ठारह आ रहा है, चलिए मैं मानता हूँ अट्ठारह आ रहा है। दूसरी तरफ से देखते हैं, यहाँ पे देखिए हम ऐसे चेक करेंगे कि छः से अड़तालीस कैसे बना, बारह से यहाँ पे अंठानवे कैसे बना, वैसे यहाँ पर हम ढूंढेंगे। तो छः से अड़तालीस, छः वाटे अड़तालीस, छः का आठ में गुणा, ऐसी बारह से छियानवे तो बारह में आठ का गुणा करेंगे, बारह वाटे छियानवे। ऐसे यहाँ पर दोस्तों किस संख्या का गुणा, मान लीजिए इसमें भी हम आठ ही का गुणा करेंगे तो मान लेते हैं यहाँ पर एक्स था तो आठ एक्स हो जाएगा, बराबर दिया हुआ एक सौ बानवे, एक्स बराबर दोस्तों एक सौ बानवे बटे में क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, आठ दूना के सोलह हो जाएगा, आठ चौको बत्तीस। यानी कि एक तरीके से हमने किया तो अट्ठारह आया, एक तरीके से कर रहे हैं चौबीस आ रहा है, और दोनों ऑप्शन में दिया हुआ है। अब मुझको आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि कौन सा सही है और कौन सा गलत, ठीक। चलिए कुछ तो आप लोगों के लिए भी होना चाहिए। नेक्स्ट क्या कह रहा है देखते हैं।
ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। देखिए ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन में हम कड़ियाँ जोड़ते हैं, हर एक वीडियो में ये चीज़ मैं बताता हूँ। उससे क्या होता है कि आपको समझने में आसानी हो जाती है। अगर वैसे करेंगे इधर का उधर तो आपको रिलेशन निकालने में बहुत दिक्कत हो जाएगी। चलिए चलते हैं। कह रहा है कि रोहित आदित्य का पिता है। क्या कह रहा है कि रोहित, रोहित जो है, ठीक है, कह रहा है कि आदित्य का, आदित्य का पिता है। क्लियर? चलिए ठीक है। परंतु आदित्य उसका पुत्र नहीं है। परंतु कह रहा है कि ये आदित्य जो है इसका पुत्र नहीं है, लेकिन जब रोहित इसका पिता है तो आदित्य पुत्र नहीं है, तो डराने के लिए आदित्य नाम दिया है। हो सकता है कि आदित्या हो, आदित्य के बजाय आदित्य हो, यानी कि ये पुत्री होगी, ये पुत्री होगी, ऐसा अपने दिमाग में सोचना है। जब पुत्र नहीं है तो पुत्री होगी, भले जेंट्स टाइप नाम दे दिया हो तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। जब रोहित उसका पिता है तो दोस्तों कैसे नहीं होगा, वो पुत्र नहीं होगा तो पुत्री होगी ना। तो कह रहा है कि पुत्र नहीं है तो हम मान लेते पुत्री है आदित्य। चलिए ठीक है, आगे मोहिनी जो है आदित्य की पुत्री है। मोहिनी नाम की कोई लड़की है, मोहिनी नाम की, वो कह रहा है कि इस आदित्य की पुत्री है। क्या है? पुत्री है। चलिए ठीक है, ये भी। आगे देखिए, शालिनी रोहित की पत्नी है। शालिनी जो है रोहित की पत्नी है। अब यहाँ पर देखिए, इस शालिनी जो है इस रोहित की, शालिनी, ठीक, क्या कह रहा है, इस रोहित की क्या है, पत्नी है। इस तरीके से दोस्तों आपको भी बनाना है, ठीक है। यही कड़ियाँ जोड़ने के लिए मैं कह रहा था। गौतम कह रहा आदित्य का भाई है। <clears throat> अब यहाँ पर कह रहा है कि गौतम जो है, गौतम इस आदित्य का क्या है, भाई है। अब यहाँ से एक चीज़ हमें पता चल गई, आदित्य तो रोहित की पुत्री है, लेकिन गौतम रोहित का क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा, क्योंकि आदित्य का गौतम जब भाई है तो रोहित का क्या हो जाएगा, ये पुत्र हो जाएगा। ये पुत्री नहीं होगी, क्योंकि गौतम कह रहा है कि आदित्य का भाई है। भाई किस कंडीशन में गौतम हो सकता है, जब वो जेंट्स होगा यानी पुरुष होगा तभी तो आदित्य का भाई होगा। क्लियर है चीज़? चलिए आगे, हिमांशु गौतम का पुत्र है। अब यहाँ पर हिमांशु कह रहा है, हिमांशु को इस गौतम का क्या है, पुत्र। देखिए बहुत लंबा क्वेश्चन है, लेकिन कोई मतलब नहीं है इस लंबे का, वो तो वहीं पे आधे से कम में ही इसका आंसर आ गया था। आगे कह रहा है मीरा गौतम की पत्नी है। <clears throat> मीरा जो है कह रहा है कि इस गौतम की क्या है, पत्नी है, ठीक। चलिए, गोविंद मीरा का पति है, गोविंद मीरा का पति है। यहाँ पर गोविंद क्या कह रहा है, मीरा का पति है। आगे कह रहा है हिमांशु गौतम का पुत्र है, मीरा गौतम की पत्नी, और गोविंद जो है मीरा गौतम की पत्नी है, गोविंद मीरा का पिता है, पति नहीं है बल्कि पिता है। यहाँ पे मिस्टेक हो गई, सॉरी, तो थोड़ा सा रंग चेंज कर दूँ, कलर। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, गोविंद नाम का कोई बंदा है, ठीक, वो क्या इस मीरा का पिता है, ठीक। <clears throat> थोड़ा सा आप जगह की तंगी की वजह से ऐसा हो गया है, चलिए फिर भी कोई दिक्कत की बात नहीं, समझ में आ जाएगा। आगे कह रहा है रोहित की पौत्री कौन है।
रोहित की पौत्री, पौत्री किस कंडीशन में होगी आप जानते हैं कि रोहित, रोहित के बेटे की बेटी वही उसकी पौत्री होगी। तो रोहित के दो बेटे हैं, एक बेटी है यानी कि आदित्य पुत्री है, ठीक है, और गौतम पुत्र है। रोहित के दो बेटे हैं, एक गौतम बेटे नहीं बल्कि एक पुत्र है एक पुत्री है, दो बच्चे हैं, एक पुत्र एक पुत्री है। गौतम क्या है, पुत्र है, और आदित्य क्या है, इसकी पुत्री है रोहित की। इतना क्लियर है। अब उन्हीं में से जिसकी बेटी होगी, जैसे आदित्य की पुत्री या पुत्र होगा तो वो रोहित का नाती या नतनी लगेगा, ठीक है। और आपने यहाँ पे ढूंढा है कि आदित्य की एक पुत्री है मोहिनी, वो रोहित की क्या लगेगी, नातिन लगेगी। क्या लगेगी, नतनी कहिए, नतनी लगेगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए गौतम का एक पुत्र है हिमांशु, वो रोहित का क्या लगेगा, वो पौत्र लगेगा, पौत्री नहीं लगेगा, क्योंकि हिमांशु क्या है, लड़का है। अब मामला फंस गया और कहीं पे इसका कोई रिलेशन नहीं है। रोहित की पौत्री पूछ रहा था कौन है। अब या तो आप मोहिनी पे चिन्ह लगाइए, पौत्री भी नतनी को तो पौत्री कहेंगे नहीं, मुझको तो नहीं लग रहा है। लेकिन यही मैं कन्फ्यूज़न में हूँ दोस्तों, मैंने इसका आंसर देखा तो मोहिनी दिया हुआ था, तो क्या आप मुझको कमेंट करके बताएँ क्या मोहिनी सही हो सकता है या ये सही हो सकता है कि इनमें से कोई नहीं, ठीक है। मुझको कन्फ्यूज़न है ए सही होगा कि डी सही होगा। <clears throat> जैसे अभी पीछे वाले में कन्फ्यूज़न थी, ये भी एक कन्फ्यूज़न वाला आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ। हालांकि बुक में इस पे टिक लगी हुई है मोहिनी पे, तो आप बताइए कि मोहिनी सही होगी कि इनमें से कोई नहीं सही होगा, ज़रूर कमेंट कीजिएगा इसका आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब यहाँ पर क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए दिशा और दूरी का क्वेश्चन है। दिशा और दूरी में मैं थोड़ा सा ज्ञान दे देता हूँ, बहुत टाइम नहीं लगेगा। जैसे ये आपका पूर्व होता है, दाएं साइड पूरब, बाएं साइड पश्चिम, नीचे दक्षिण, ऊपर आपका उत्तर, ठीक। अब ये उत्तर पूरब के बीच की दूरी को हम लोग कहते हैं दोस्तों क्या, उत्तर पूरब। क्या कहते हैं, उत्तर पूरब, ठीक। ये वाली दूरी और ये बीच वाली दूरी, देखिए जो दिशा है दोनों के बीच की वही दिशा है। जैसे इधर पूरब इधर दक्षिण है तो हम इधर कहेंगे बीच वाली दूरी को दक्षिण पूरब। ऐसे ये है दक्षिण पश्चिम के बीच की दूरी है तो इसको हम दक्षिण पश्चिम कहेंगे। ऐसे उत्तर पश्चिम के बीच की दूरी को उत्तर पश्चिम। बस यही आठ दूरियां पता होनी चाहिए दिशा और दूरी में, बाकी सारा मैटर खत्म। क्या हो जाएगा, खत्म, कुछ नहीं होगा। चलिए ये आपका उत्तर पूरब है, ठीक है। अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं और धड़ाधड़ कर लेते हैं। कह रहा है विजय दस मीटर पश्चिम की ओर चलता है। क्या कह रहा है, विजय दस मीटर पश्चिम की ओर चलता है, पश्चिम इधर है, कह रहा है कि दस मीटर चलता है। चलिए ठीक है। कह रहा है फिर बाएं मुड़ता है और दस मीटर चलता है। जब पश्चिम की ओर जाएंगे बाएं मुड़ेंगे तो नीचे आएंगे। यही दाएं बाएं का भी कंफ्यूजन कभी भी नहीं होना चाहिए। दस मीटर चलता है। कह रहा है फिर बाएं मुड़ता है और दस मीटर चलता है। अब ये दक्षिण दिशा में है और दक्षिण दिशा में जब कोई बंदा चलेगा और बाएं मुड़ेगा तो तुरंत आप अपने दाएं मुड़ेंगे। क्या है, दाएं मुड़ेंगे, जिधर कहेगा उसके उल्टे आपको मुड़ना है। ये दक्षिण की दिशा की होती है कॉन्सेप्ट, समझिए, लॉजिक समझिए, ट्रिक समझिए, जो भी समझिए, क्योंकि ये उल्टी है, उल्टे नीचे जाएगा दक्षिण दिशा में। तो दोस्तों आप ही सोचिए, अगर आपके सामने कोई खड़ा है तो आपका जो दायां उसका बायां होगा कि नहीं होगा, आपका जो बायां उसका दायां होगा कि नहीं, यानी उल्टा हो जाता है। तो अगर वो बाएं जब दक्षिण दिशा में आप रहेंगे और बाएं मुड़ने के लिए कहेगा तो आप दाएं मुड़ेंगे तो कह रहा है कि दस मीटर चलता है। जब यहाँ पे आ गया तो कह रहा है कि वो दाईं ओर पैंतालीस डिग्री मुड़ता है और सीधा चलता है।
अब यहाँ पर आने के बाद यही मेन चीज़ थी, 45 डिग्री मुड़ना, 45 डिग्री मुड़ना। एक काल्पनिक रेखा थोड़ा सा आगे बढ़ा लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से हमने बढ़ा लिया, ठीक है, रेड कलर वाली। अब 45 डिग्री मुड़ने का मतलब वो भी दाईं साइड, दाईं साइड तो मतलब नीचे मुड़ेगा इधर, ठीक है, इतना तो क्लियर है, पूरब साइड में जा रहा है, दाईं साइड मुड़ेगा तो नीचे मुड़ेगा, तो उस नीचे साइड में हम लोग 45 डिग्री मुड़ेंगे, तो 45 डिग्री में पहले एक यहाँ पे और इस तरीके से मैंने रेड कलर की रेखा, और रेड कलर वाला काल्पनिक समझिए, वो चला वाला नहीं है, मैं अपनी तरफ से समझाने की आपको कोशिश करूँ। ये 90 डिग्री बन गया, ये 90 डिग्री, और बनाना है 45 डिग्री, तो आप जानते हैं कि 90 डिग्री का आधा 45 डिग्री होता है, तो इस पोजीशन पे आएगा, ये आएगा कि नहीं, ये दिशा हो जाएगी इसकी, कौन सी, ये वाली दिशा, तो इधर मुड़ करके चलेगा, 45 डिग्री हो गया। देखिए ये वाला 45 डिग्री आधार से इधर वाली का कोण लेंगे 45 डिग्री आधार से, अब मुड़ेगा तो ये आपका दिशा चलना शुरू कर देगा। अब पूछ रहा है क्या, अब वो किस दिशा में चल रहा है, तो अब ये दिशा बताइए, डायग्राम में देखेंगे तो ये दिशा यही है, ये दिशा कौन सी थी, दक्षिण पूरब वाली दिशा थी, यही आपका आंसर हो गया। ऑप्शन देखिए, option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, क्या कह रहा है पढ़ते हैं। कह रहे यदि पी एस के बाएं से दूसरे स्थान पर है, पहले तो हम दाएं बाएं को समझ लेते हैं, पहले ही शुरू कर दिया क्वेश्चन में दाएं बायां, तो यहाँ जो आपका दायां है वही इसका भी दायां होगा, जो आपका बायां है वही इसका भी बायां होगा, कुछ पद हेर फेर करने की, बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर। तो कह रहा है पी एस के बाएं से दूसरा है, बाएं से दूसरा है, पी जो है एस के, मान लीजिए एस यहाँ पर है, तो पी क्या कह रहा है कि एस के बाएँ से, बाएँ से दूसरा है, बाएँ से दूसरा का मतलब वो पहले समझिए, बाएँ से दूसरा होने का मतलब ये है कि दोस्तों <clears throat> बाएँ से दूसरा यहाँ पर मान लीजिए कि पी जो है एस के, यहाँ पर अगर मान लीजिए पी को रखें तो बीच में एक बंदा होना चाहिए। दूसरे कहने का मतलब यही है, पहले पे पोजीशन पे कोई दो होगा उसको छोड़ दीजिए, और दूसरे पे बाएँ से दूसरे का मतलब दोस्तों यही पे बा-, बाएँ दिशा में, बाएँ दिशा में ये आपका क्या है, पी जो है एस के बाएँ से दूसरा है, वही कहने का मतलब मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि पहली पोजीशन पे कोई रहा होगा, कौन है वो अभी पता कर लेंगे। अब पी क्या होगा, दूसरे स्थान पर होगा और बाएँ दिशा में होगा, बाएँ दिशा में, क्यों कह रहा बाएँ से दूसरा है। इतना समझ में आ गया आपको, क्लियर, कोई डाउट? चलिए ठीक है, नहीं डाउट होगा। चलिए अब जो है इसको थोड़ा मैं साफ कर लेता हूँ ये एरो को, यहाँ पर आपका पी हो गया और एक पोजीशन ये खाली है, खाली वाले को भी भर लेंगे। कह रहा है कि और क्यू जो है आर के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है। क्यू जो है इसको हम यहाँ पर अभी रखेंगे नहीं क्योंकि पी एस से रिलेशन नहीं है, वो आगे कर लेंगे। क्यू कह रहा है आर के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है, क्यू जो है आर के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, यानी एक दो बंदे खाली यहाँ पर स्पेस होगा और क्यू यहाँ पर होगा, तभी तो तीसरे स्थान पर आएगा दाईं ओर, दायां इधर है बायां इधर है। क्लियर। चलिए जो दोस्तों आपको नहीं सेट हो पाएगा उसको हम बगल साइड में रखेंगे, उससे कहेंगे कि बगल में बैठे रहो, बाद में ज़रूरत पड़ेगी हम बुला लेंगे। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, ज़बरदस्ती इसमें घुसाने की कोशिश मत कीजिएगा वरना गलत हो जाएगा। आ, क्योंकि क्वेश्चन में जब आगे पढ़ेंगे तो वो क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे कह रहा है टी जो है एस के ठीक दाईं ओर है। अब टी कह रहा है एस के ठीक, यानी टी यहाँ पर होगा, एस के ठीक दाईं ओर, यानी कि ठीक एस का ठीक दाईं ओर इधर है तो टी यहाँ पर रखेंगे, एकदम पड़ोसी होगा। जब ठीक कह रहा है तो एकदम पड़ोस में ही बैठा देंगे दाईं ओर एस के। इतना क्लियर हो गया। चलिए आगे कह रहा है कि क्यू एस के न तो ठीक दाईं ओर है न ही ठीक बाईं ओर है। अब कह रहा है कि क्यू जो है एस के यानी एस यहाँ पर है, कह रहा है ना इसके ठीक दाईं ओर है ना बाईं ओर है, यानी क्यू को हम यहाँ पर नहीं रख सकते, बाईं ओर वाली एक तो जगह खाली थी, इससे ये पता चला यहाँ पर क्यू को नहीं रखेंगे तो यहाँ पर किसको रखेंगे, हर हाल में अब आर को रखेंगे, आर को रखेंगे। क्लियर हो गया, आर को रखेंगे यहाँ पर, क्लियर हो गया। अब चूंकि जो है ये जो दो बंदे की जगह खाली थी इसका मतलब वो एस टी है, यानी क्यू यहाँ पर होगा, तभी तो ये दो बंदे यानी आर से जो है तीसरे पोजीशन पे दाईं और तीसरे पोजीशन पे क्यू है। क्लियर है, समझ में आ गया, कोई डाउट नहीं होनी चाहिए दोस्तों, समझ में आ गया, क्लियर। चलिए यहाँ पर क्यू आ गया, सारी चीज़ें सेट हो चुकी है, पांच बंदे थे पांचों सेट हो चुके हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, आर के ठीक दाईं ओर कौन है, आर के ठीक दाईं ओर, तो आर के ठीक दाईं ओर यहाँ पर एस दिख रहा है, option B is the right answer. Next question चलिए करते हैं। एज प्रॉब्लम का क्वेश्चन है, इसमें क्या करेंगे, कह रहा है पिता और पुत्र की आयु क्रम से इकतालीस और सोलह वर्ष है। पिता की उम्र कह रहा है, पिता की उम्र एक मान लेते, कह रहा है इकतालीस वर्ष है, पुत्र की आयु मान लेते वाई है, कह रहा है सोलह वर्ष है। तो कह रहा है कितने वर्षों में पिता की आयु अपने पुत्र की आयु से दोगुनी हो जाएगी। एक तो मान लीजिए एक समान करके लगा भी सकते हैं, वो बेकार है, उससे कम टाइम वाला मैं बता देता हूँ तरीका, इस टाइप का क्वेश्चन कैसे सॉल्व, ऑप्शन से सॉल्व कर लीजिए। आप कहेंगे कैसे, कह रहा है कितनी वर्षों में पिता की आयु अपने पुत्र की आयु की दोगुनी हो जाती है। मान लीजिए कि पहला ऑप्शन सही है आठ वर्षों में, तो दोनों में हम आठ जोड़ देंगे, क्या करेंगे, दोनों में आठ जोड़ देंगे तो ये आपका उनचास हो जाएगा और ये सोलह आठ दोस्तों कितना हो जाएगा, आप कहेंगे चौबीस हो जाएगा। तो चौबीस का दूना अड़तालीस, उनचास आ रहा है, अड़तालीस ना होगा तो आठ सही नहीं है, आठ सही नहीं है तो फिर क्या सही होगा, नौ। दूसरा ऑप्शन देखते हैं सही होगा तो उसको जोड़ लेते हैं, इकतालीस नौ पचास हो गया और सोलह में नौ जोड़ेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। देखिए अब पच्चीस का दूना पचास आ गया, यानी कि नौ वर्षों बाद क्या होगा, पिता की आयु पुत्र की आयु की दूनी हो जाएगी। Option B is the right answer. मैंने क्या कहा, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपको मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है, बस प्रैक्टिस होनी चाहिए कि किस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो उसके लिए तो आप हम लोग हैं हैं, प्रैक्टिस कीजिए यहाँ पर और साथ ही साथ घर पर बैठ करके पेन और पेपर उठाइए और ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर भी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, क्लियर। चलिए गणितीय संक्रिया कह रहे हैं यदि ए निरूपित करे प्लस को, बी निरूपित करे माइनस को, सी निरूपित करे गुणे को, डी निरूपित करे भाग को, तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। तो हम करेंगे क्या, जैसे पहला ऑप्शन है, यहाँ पर भी ऑप्शन से चेक करेंगे, पहले ऑप्शन में आठ दिया हुआ तो संख्या को लिख लेंगे यूं ही, और उसके बाद बी बना हुआ है तो बी कह रहा है निरूपित कर रहा है माइनस को, तो बी की जगह माइनस लिख देंगे। ऐसी छः है तो छः को लिख लेंगे, और उसके बाद डी कह रहा है तो डी निरूपित कर रहा है भाग को, तो भाग बनाएंगे और दो लिख लेंगे। उसके बाद कह रहा है ए है, ए है तो ए निरूपित कर रहा है प्लस को प्लस लिख लेंगे, फोर है फोर लिख लेंगे। उसके बाद सी है, सी कह रहा है निरूपित कर रहा है गुणे को, तो गुणे बनाएंगे और तीन लिख लेंगे, और यही बराबर आना चाहिए सॉल्व करने पर पंद्रह। चलिए फटाफट कर लेते हैं। बोर्ड मास कहता है चिन्हों में पहले भाग को निपटाइए, तो दो से भाग देंगे, यहाँ पर तीन आ जाएगा, और ये गुणा करेंगे चार तीन बारह आ जाएगा, यानी आया क्या आठ माइनस तीन प्लस बारह, ठीक। अब क्या करेंगे, जोड़ लेंगे तो बारह वाट बीस हो जाएगा और माइनस तीन हो जाएगा, यानी आ रहा है सत्रह, आना चाहिए पंद्रह, ये गलत हो गया। चलिए दूसरे वाले को देखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर आठ है, उसके बाद ए है, ए क्या कह रहा है दोस्तों, प्लस को दर्शा रहा है। उसके बाद आठ है, आठ फिर दिया हुआ है, उसके बाद बी है, बी कह रहा है दोस्तों माइनस को दर्शा रहा है। फिर आठ है, आठ के बाद सी है, सी कह रहा है दोस्तों गुणे को दर्शा रहा है। फिर दोस्तों क्या है, आठ है। अब ये आना चाहिए माइनस अड़तालीस के बराबर। तो चलिए पहले क्या कहता है, बोर्ड मास भाग नहीं है तो गुणे को बांध लीजिए। तो यहाँ पर आठ प्लस आठ सोलह हो जाएगा, माइनस अट्ठा चौंसठ हो जाएगा। अब यहाँ पर चौंसठ में से सोलह घटाइए, देखिए क्योंकि चौंसठ बड़ी संख्या और इसका चिन्ह माइनस है तो माइनस ही में आएगा, और ये घटाएंगे दोस्तों अड़तालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, माइनस अड़तालीस। ये सेटिस्फाइड कर रहा है दोस्तों, देखिए माइनस अड़तालीस आया हुआ है, option B is the right answer. Next देखते हैं, यहाँ पर घड़ी का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि एक घड़ी एक घंटे में पाँच सेकेंड खो देती है। एक घंटे में कितना सेकंड खोती है, पाँच सेकंड, यानी वन आवर में दोस्तों पाँच सेकंड खो देती है। चलिए ठीक है, तो कह रहा है उसे सुबह सात बजे सेट किया जाता है, यह घड़ी उसी दिन दोपहर दो बजे कितने बजे का समय दिखाएगी। कितने बजे सेट किया जा रहा है, मान लीजिए बारह है और यहाँ पर सात है। कह रहा है कि ये घड़ी सुबह सात बजे सेट की जाती है, सुबह सात बजे यानी सेवन ए एम सेट की जाती है। कितने बजे, सेवन ए एम सेट की जाती है। तो कह रहा है कि दोपहर कितने बजे, दो बजे, दोपहर दो बजे यानी बारह है ये दो है, ठीक है, दोपहर दो बजे यानी कि टू पी एम कितने बजे का समय दिखाएगी, दो बजे कितने, एक घंटे में दोस्तों कितने का समय खोती है, पाँच सेकंड का। इस चीज़ को ध्यान में रखिए। तो पहले देखिए कितने घंटे का सफ़र तय कर रही है, सात बजे से दो बजे, सेवन ए एम से टू पी एम का सफ़र तय करने में, जिसके सात से बारह पर जाएगी तो पाँच घंटा लगेगा, उसके बाद दो पर आएगी तो दो घंटा लगेगा, यानी सात घंटा लग रहा है सात बजे से दो बजे तक जाने में। एक घंटे में दोस्तों आपने जाना पाँच सेकंड का समय खोती है, तो सात घंटे में सेवन आवर में दोस्तों सात गुणे पाँच यानी कि पैंतीस सेकंड खो देगी। कितना, पैंतीस सेकंड, यानी कि दो बजे के बजाय कितने का समय दिखाएगी, उसको निकालने का तरीका क्या है, चलिए बता देता हूँ। घटाया कैसे जाता है मिनट और घंटे को, वो तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं, सेकेंडों का काम है, लेकिन जो नए बच्चे हैं उनके लिए आसान मैं कर देता हूँ। देखिए दो बज रहा है, ठीक, दो बज रहा है घड़ी में, तो सेकंड वाला भी दिखाएंगे हम क्योंकि सेकंड में है। अब पैंतीस सेकंड का समय खो देती है, पैंतीस सेकंड का, सात घंटा लग रहा है, सात बजे से दो बजे तक जाने में सात घंटा, एक घंटे में दोस्तों पाँच सेकंड का निकाले और सात घंटे में हमने निकाला सात गुणे पाँच बराबर पैंतीस सेकंड। अब पैंतीस सेकंड धीरे हो जाएगी, दो बज रहा है तो दो बजे से पैंतीस सेकंड धीरे हो जाएगी। तो उसका तरीका ये है कि चूंकि यहाँ पर सेकंड है नहीं तो यहाँ पर जीरो जीरो बनाएंगे, मिनट है नहीं जीरो जीरो बनाएंगे और पैंतीस सेकंड इसमें से घटाएंगे। वही घटाने का मैं तरीका बता रहा हूँ कैसे घटाते हैं, ठीक है। चूँकि जीरो है, नीचे पैंतीस से घटेगा नहीं तो इधर से हासिल जैसे लेते हैं, हासिल लेंगे तो दो घंटे को जब मिनट में हासिल लेंगे तो ये साठ हो जाएगा और ये एक हो जाएगा, ये एक हो जाएगा और ये मिनट साठ हो जाएगा, ठीक है। एक घंटे में साठ होता है, लेकिन यहाँ पर फिर सेकंड में भी तो कॉमन लेंगे, जब ये कॉमन लेंगे तो ये तो उनसठ हो जाएगा एक घट करके, और ये अब साठ हो जाएगा।
क्लियर। अब घटा लीजिए, घट जाएगा पाँच बचा और ये बचा पाँच तो दो बचा, ठीक। और यहाँ पे उनसठ में ज़ीरो घटाएंगे तो उनसठ ही आएगा, यहाँ पर भी ज़ीरो, यानी कि एक बजकर उनसठ मिनट पच्चीस सेकेंड का समय दिखाएगी, पैंतीस सेकेंड धीमी हो जाएगी। ये घटाने का बेस्ट तरीका मैंने बता दिया, कहीं पर भी कोई आपको दिक्कत अब नहीं होने वाली। चलिए देखते हैं कौन सा है, option C is the right answer. Next figure से रिलेटेड क्वेश्चन है, कह रहा है निम्न आकृति में श्रृंखला में आने वाली आकृति का, यानी कि यहाँ पर नेक्स्ट पैटर्न में आपका क्या आएगा, कौन सी आकृति आएगी। तो इस आकृति में अगर सारी आकृतियों पर ध्यान देंगे तो आपका एग्जाम छूट जाएगा, क्या होगा, टाइम सब बर्बाद हो जाएगी। तो इस पर ध्यान देना है सिर्फ बीच वाली आकृति पे, आप ध्यान दीजिए, बीच वाली आकृति पे ध्यान देंगे इस दूसरी आकृति से। क्यों मैं दूसरी आकृति से कह रहा हूँ कि उस हिसाब से पैटर्न को सोचेंगे। देखिए पहली आकृति में ये एरो ऊपर वाली जो दिख रही है, दूसरी आकृति में वही बीच में आ गई है, लेकिन सिर्फ क्या हुआ, जैसे मान लीजिए कि एरो यहाँ पर ऊपर पहली वाले में ऊपर में ऐसी थी, दूसरी वाले में बीच में इस एरो को उठा करके यहाँ पर सिर्फ थोबड़े को रख दिया गया, ठीक। चलिए इस चीज़ को आपने नोट किया। अब चलिए देखते हैं अब क्या है, ये दूसरे वाला फिर बीच ही वाला देखेंगे और पहले वाले का, ये दूसरे वाले का यहाँ पर देखें, तीसरे वाले का भी। अब ये जो आकृति है दूसरे वाले में ऊपर वाली ऐसे, उसको क्या किया गया, तीसरी वाली आकृति में तीसरी वाली वाली ये थोड़ा है सिर्फ उसी को उठा करके पलटा नहीं गया है, सिर्फ जगह को चेंज कर दिया गया, ठीक है, ऐसे हो गया। देखिए बिल्कुल आकृति। अब फिर जो है इस तीसरी वाले के ऊपर वाली आकृति को देखिए, ऐसे बना हुआ है, ठीक ऐसे। अब वही आकृति जब यहाँ पर देखेंगे बीच में चौथी वाले में, तो यही चीज़ है सेम, उठा करके इस थोबड़े को उठा करके यहाँ पे रख दिया गया है, ठीक, यहाँ पे ऐसे रखा गया, ठीक, ऐसे बन गया है। अब क्या होगा नेक्स्ट पैटर्न में, जो ये ऊपर वाली आकृति है एस नुमा, जैसे ये आकृति है, वो क्या हो जाएगी कि ये सिर्फ एस उठा करके यहाँ पर रख दिया जाएगा, वो आएगा इसके बीच में, वो कहाँ आएगा, इसके बीच में आएगा। बस बीच वाले ही से हम आंसर ढूंढेंगे तो ढूंढ पाएंगे, वरना बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाएगी। चलिए अब यहाँ पर बीच में एस है, लेकिन यहाँ पर एस उल्टा है, होगा नहीं, ये तो ऐसे ही नहीं होगा, ये भी उल्टा एस है, देखिए सिर्फ इसी में सीधा एस है, जो कि हमें ढूंढना था वही मिल चुका है। Option D is the right answer. समझ में आ गया। देखिए लॉजिक को समझना है, कहाँ से कैसे ढूंढना है। अगर बहुत ज़्यादा आप जटिल बना देंगे क्वेश्चन को करने में तो आप बहुत ज़्यादा टाइम खर्च कर देंगे और आंसर आएगा नहीं। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए प्रैक्टिस करने की और ट्रिक को समझिए, कंसेप्ट को समझिए। नेक्स्ट डाइस का क्वेश्चन है, कह रहा है त्रिभुज के विपरीत सतह पर कौन सा चिन्ह होगा। जब भी एक डाइस के, देखिए डाइस एक होती है और उसको घुमा घुमा करके, जैसे आप लूडो खेलते हैं क्या होता है, गुट्टी होती है उसको डाइस उसी को बोला जाता है, घुमाते हैं, ठीक है। यहाँ पे अंक की जगह देखिए चिन्ह दिया हुआ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सब में लॉजिक कंसेप्ट एक ही काम करती है। ये मत सोचिएगा कि जो बिंदी है उसमें अलग काम करेगी, जो नंबर है उसमें अलग काम करेगा, नहीं, सब में डाइस में एक ही कंसेप्ट काम करता है। एक ही डाइस से घुमा करके दिखाया कि इस तरह इस इधर का फेस आपका ऐसा है, फिर घुमा करके दिखाया कि इधर का फेस आपका ऐसा है, ठीक है। तो क्या करना है, जब दो डाइस, एक डाइस के दो प्रारूप दिए रहे और पूछे कोई किसी के विपरीत, जैसे यहाँ पर त्रिभुज के विपरीत पूछ रहा है, तो पहले उसको ढूंढेंगे कि त्रिभुज है कहाँ, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर त्रिभुज है।
अब क्या करेंगे कि उसके अलावा देखेंगे कोई ऐसा चिन्ह है, कोई ऐसा नंबर है, कोई ऐसा अल्फ़ाबेट, कोई ऐसी बिंदी है जो दोनों में कॉमन हो। तो आप देखेंगे कि प्लस है इसमें भी, प्लस है इसमें भी, जो दोनों में कॉमन होगा वहीं से हम क्या करेंगे, क्लॉकवाइज इसको घुमा देंगे। ऐसे क्लॉकवाइज क्या करेंगे, घुमा देंगे। तो जैसे मान लें प्लस से घुमाए, प्लस लिख लेंगे, उसके बाद प्लस के बाद कहाँ पर आएगा, त्रिभुज आएगा, फिर घुमाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा, चतुर्भुज आ जाएगा। ठीक, सेम काम यहाँ पर भी कॉमन वाले से करेंगे, प्लस से घुमाएंगे तो प्लस को लिख लेंगे, स्टार पर आके रुकेंगे तो स्टार लिख लेंगे, उसके बाद फिर घुमाएंगे तो सर्किल पे आकर इस तरीके से। अब यूँ इसको राउंड फिगर या घेरा बना करके इस तरीके से कर लेंगे। ठीक, जो जिस घेरे में आएगा ये कॉमन वाले को छोड़ दीजिए, उसके अलावा जो जिसके घेरे में आएगा वो उसके विपरीत होगा। जैसे त्रिभुज के विपरीत क्या हो जाएगा, स्टार हो जाएगा, option B is the right answer. अगर चतुर्भुज के पूछता तो सर्किल, सर्किल के पूछता तो चतुर्भुज। क्लियर हो गया। नेक्स्ट काउंटिंग फिगर, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कमेंट कर दीजिएगा। अगर यहाँ तक आप लोग वीडियो में आ गए तो दोस्तों कमेंट कर दीजिएगा, इसका आंसर बहुत सिंपल सा है। चलिए, आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर यूट्यूब पर कोई वायरल काउंटिंग फिगर से रिलेटेड मिल रहा है तो यही फिगर मिलेगा, क्या ये वाला हर जगह मिलेगा, शॉर्ट में दिखेगा, आपका लॉन्ग में दिखेगा, लॉन्ग वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में, सब में दिखेगा। तो इसकी ट्रिक आपको पता होगी, जो नए बच्चे हो सकता है ना जानते हो वो जान लें। क्या करते हैं, जब भी ऐसा त्रिभुज रहे तो नंबरिंग कर लेते हैं, एक दो तीन, उसके बाद इनको जोड़ लेते हैं। जैसे एक दो तीन हो जाएगा, तीन तीन छः, सभी अंकों को जोड़ने पर छः आ गया, ठीक है। फिर जो है दोस्तों अगर इसमें एक लाइन हमने और ड्रा कर दी तो यही क्या करेंगे, इस छः को दो बार जोड़ देंगे, छः छः बारह हो जाएगा। अब कितना हो गया, सिर्फ एक लाइन ड्रा करने से कितना त्रिभुज बढ़ गया, छः और बढ़ गया, त्रिभुज की संख्या बारह हो गई। लेकिन यहाँ पर आप ध्यान दीजिए तो इसमें ये चीज़ जो है एक्स्ट्रा जोड़ दिया गया, अब उसकी वजह से भी त्रिभुज बढ़ जाएंगे। ये चीज़ एक्स्ट्रा जोड़ दिया, चलिए देखते हैं कैसे बढ़ेंगे। देखिए ये जब लाइन खींची गई तो इसकी वजह से ये आपका त्रिभुज बढ़ गया, ठीक, तो बारह में एक जोड़ देंगे। फिर इधर भी वही एक त्रिभुज ये बढ़ गया, एक और जोड़ देंगे, और एक त्रिभुज बढ़ा है उसको भी देख लीजिए, एक उल्टी पोजीशन वाला ये त्रिभुज बढ़ा हुआ है, ठीक, ये एक जोड़ देंगे, यानी तीन त्रिभुज बढ़ा हुआ है उसकी वजह से, तो बारह तीन पंद्रह हो जाएगा। Option D is the right answer. तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी। मिलेंगे ऐसे शानदार और धमाकेदार के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।